तो फिर से एक बार दोस्तों आप सभी का स्वागत है आपके अपने YouTube channel DK DigitalCash में। तो दोस्तों कल आप सभी के साथ में हम लोगों ने यहाँ पर बातें करी थी कि Dr.nicolos और डॉक्टर चेंग डायोफेन का जो इंटरव्यू हुआ फॉर्ब्स के काउंसलिंग मेंबर के ज़रिए, तो वहाँ पर उन्होंने अपने बारे में क्या-क्या चीज़ें बताई, तो उसमें से कुछ हिस्सा जो है दोस्तों कल हमने पढ़ा था और बाकी का जो हिस्सा है दोस्तों आज के इस वीडियो के अंदर हम लोग पढ़ने वाले हैं। तो जितने भी लोग यहाँ पर इंटरेस्टेड होंगे या जिनको कल वीडियो सुन करके अच्छा लगा, तो शायद उसमें से बहुत सारे ऐसे लोग होंगे जो आगे इसके बारे में जानने के लिए उत्सुक भी होंगे, और मैं भी यहाँ पर बहुत उत्सुक हूँ इसको समझाने के लिए कि किस तरीके से यहाँ पर, और साथ ही साथ जानने के लिए भी, क्योंकि यहाँ पर हमें कुछ और अलग Dr.nicolos और चेंग डायोफेन की स्टोरी, ठीक है, एक इंस्पिरेशन स्टोरी जिन्होंने उनको प्रेरित किया कि भाई ये Pi network जैसा एक सिस्टम बनाया जाए या Pi network जैसी एक क्रिप्टो करेंसी बनाई जाए। तो अभी फ़िलहाल उनकी जो स्टोरी है उसमें से ये जो हिस्सा है आज के इस वीडियो के अंदर हम दोस्तों यहाँ पर पढ़ने वाले हैं। तो वीडियो दोस्तों थोड़ी लंबी हो सकती है, लेकिन जो ट्रू पायनियर्स हैं, जो पॉजिटिव पायनियर्स हैं, वो यहाँ पर इस स्टोरी को ज़रूर सुनना चाहेंगे। तो चलिए आगे बढ़ते हैं और आज यहाँ पर वो अगला पार्ट, अगला हिस्सा दोस्तों यहाँ पर हम उसको समझने की और समझाने की कोशिश जो है मिल कर के करते हैं। तो यहाँ पर जैसा कि दोस्तों अभी फ़िलहाल कल तक हमने पढ़ा था कि आ, अपना ये ये वाला पार्ट, हाँ, चेंग डाइफेन और निकोलस निकोलस के बारे में, और आज का जो हिस्सा है वो यहाँ पर शुरू होता है इस टाइटल से, जिसका जिसका सवाल, जिसके अंदर जो सवाल पूछा गया है वो ये पूछा गया है कि क्या आप हमें बता सकते हैं कि आप पहली बार ब्लॉकचेन और क्रिप्टो करेंसी उद्योग में कैसे शामिल हुए। तो ये सवाल उनसे पूछा गया है कि कैसे आप ब्लॉकचेन या क्रिप्टो करेंसी के अंदर आए। दोस्तों यहाँ पर ये सवाल किया गया है और ये सवाल दोस्तों आप में से बहुत सारे लोगों के पास भी ज़रूर आता होगा, आप लोगों की ज़िंदगी में दोस्तों ये यहाँ पर ज़रूर शामिल होगा, क्योंकि आप में से बहुत सारे लोगों की कहानी होगी कि Pi network के I mean Pi network के अंदर आप किस तरीके से आए, आप कैसे क्रिप्टो करेंसी के अंदर आए या Pi network आप लोगों तक कैसे पहुँचा। तो ये भी आप लोगों के लिए सवाल आप सभी लोगों की लाइफ में जो है ये फ्रेंड्स अप्लाई होता है। चलिए, लेकिन यहाँ पर फिलहाल हम बात करते हैं Dr.nicolos और चेंग डायोफेन की। तो यहाँ पर उनका क्या कहना है इस सवाल के बारे में, आइए जानते हैं यहाँ पर। तो डॉक्टर चेंग डायोफेन यानी Dr.nicolos की वाइफ यहाँ पर बोलती हैं, जो कि क्रिप्टो करेंसी के अंदर इस प्रोजेक्ट के अंदर दोस्तों उनकी पार्टनर भी हैं, तो वो यहाँ पर कहती हैं कि मैंने अपनी पीएचडी मानव व्यवहार और मानव जनसंख्या अध्ययन में विशेषज्ञता के साथ, यानी कि दोस्तों इन्होंने जो अपनी पीएचडी करी है, प्रोफेसर लेवल की डिग्री जो इन्होंने यहाँ पर करी है मानव व्यवहार यानी ह्यूमन नेचर, और इसके साथ साथ यहाँ पर ह्यूमन की जनसंख्या यानी क्वांटिटी आप बोल सकते हो, क्वांटिटी तो हम नहीं बोलेंगे, इसके लिए कोई अलग सेपरेट वर्ड होता है, क्योंकि हाँ sorry population, so human population उसके बारे में स्टडी स्पेशलिटी के साथ में जो है यानी ठीक है अध्ययन किया है, यानी कि आपका ह्यूमन नेचर और साथ ही साथ आपका ह्यूमन पॉपुलेशन के बारे में उन्होंने स्टडी की है, उसके अंदर स्पेशलिटी जो है यहाँ पर आ, उन्होंने की है। और यहाँ पर स्टैंड स्टैनफोर्ड विश्वविद्यालय जो कि स्टैनफोर्ड यूनिवर्सिटी है यूएस के अंदर दोस्तों, आ, उसके अंदर यहाँ से इन्होंने मानव विज्ञान यानी कि ह्यूमन साइंस के अंदर भी जो है इन्होंने यहाँ पर स्टडी करी है। सो, उनकी एक रिसर्च के अनुसार जो कि यहाँ पर इन्होंने बोला है कि मेरी शोध रुचियों के बाद में, यानी कि जो उनका एक इंटरेस्ट था रिसर्च करने का, उसके बाद उन्होंने मानव कंप्यूटर संपर्क यानी कि ह्यूमन कंप्यूटर सिस्टम और सामाजिक कंप्यूटर पर आधारित और सोशल कंप्यूटर पर ध्यान केंद्रित किया। तो ये लाइन मैं फिर से पढ़ूंगा, मेरी शोध रुचियों के बाद में मानव कंप्यूटर संपर्क और सामाजिक कंप्यूटिंग पर ध्यान केंद्रित किया। यानी कि मैंने जो है अपनी रिसर्च के बाद में अपनी जो मैंने मेरा जो इंटरेस्ट था रिसर्च करने को लेकर के, उसके बाद में मैंने यहाँ पर जो ह्यूमन कंप्यूटर सिस्टम है या एक जो कम, कम्युनिकेशन सिस्टम है और साथ ही साथ सोसाइटी बेस्ड जो कंप्यूटर सिस्टम होता है, ठीक है, कंप्यूटिंग सामाजिक कंप्यूटिंग पर ध्यान केंद्रित किया, उस पर जो है इन्होंने अपना फोकस जो है वो डाला। और विशेष रूप से यानी स्पेशली उन्होंने मानव व्यवहार, हम मानव व्यवहार और समाजों समाजों को सकारात्मक रूप से प्रभावित करने के लिए प्रौद्योगिकी का उपयोग कैसे करते हैं, यानी कि यहाँ पर इन्होंने स्पेशली जो है इस चीज़ पर भी फोकस किया स्टडी करने के लिए कि हम किस तरीके से जो ह्यूमन का नेचर है और साथ ही साथ जो जो चीज़ें समाज को सकारात्मक रूप से प्रभावित करने के लिए यानी कि सोसाइटी को एक पॉजिटिव वे में इफ़ेक्ट करने के लिए या उनके ऊपर एक अच्छा इंप्रेशन डालने के लिए प्रौद्योगिकी का उपयोग कैसे करते हैं, यानी कि प्रोडक्शन या फिर एक प्रोड्यूस, ठीक है, तो आप ओवरऑल वो एक इंडस्ट्री उसको हम किस तरीके से बना सकते हैं, वो उद्योग, वो एक प्रौद्योगिकी, ठीक है, वो एक प्रोडक्शन, उसको हम किस तरीके से क्रिएट कर सकते हैं ह्यूमन नेचर के हिसाब से पॉजिटिव वे में, जिससे कि वो एक, उसके ऊपर एक पॉजिटिव इम्पैक्ट भी डाले उस सोसाइटी के ऊपर भी, तो उसको हम किस तरीके से यहाँ पर बना सकते हैं, किस तरीके से हम बिल्ड कर सकते हैं ऐसा एक सिस्टम जो पूरे मानव जाति पर एक अलग ही इम्प्रेशन डाले, उसके नेचर पर जो है यहाँ पर कुछ इम्प्रेशन डाले, उसको किस तरीके से यहाँ पर बिल्ड किया जाए, ये उनका कहने का यहाँ पर मतलब है।
एक आर्थिक साधन के साथ यहाँ पर विकेंद्रीकरण के विलय के कारण ब्लॉकचेन तकनीक के बारे में उत्साहित हो गया। यानी कि यहाँ पर एक नॉर्मल जो सोर्सेज होते हैं आर्थिक साधन, यानी कि एक नॉर्मल चीज़ें जो कि हम यहाँ पर हमारी डेली बेसिस के जो रिसोर्सेज होते हैं, डेली बेसिस की जो ज़रूरतें होती हैं, रोज़मर्रा की जो ज़रूरतें होती हैं, उसके साथ ही यहाँ पर विकेंद्रीकरण के विलय के कारण ब्लॉकचेन तकनीक के बारे में उत्साहित में हो गया। तो विकेंद्रीकरण के विलय के कारण, विलय का मतलब मुझे नहीं इसमें थोड़ा सा क्लियर नहीं है विलय क्या होता है, आप लोग कमेंट सेक्शन में कमेंट करके बता सकते हैं, लेकिन ओवरऑल मुझे बातें यहाँ पर समझ में आ रही हैं। तो इस चीज़ के कारण दोस्तों यहाँ पर ब्लॉकचेन technology के बारे में मैं जो है बहुत ज़्यादा एक्साइटेड हो गया। तो इसके बाद यहाँ पर यह तकनीक चमत्कार दुनिया भर के व्यक्तिगत व्यक्तियों को भाग लेने और उनके योगदान के लिए पुरस्कृत करने के लिए प्रेरित कर सकता है। यानी कि ये जो एक technology है ये एक मिरेकल के तौर पर चमत्कार, हमारी भाषा में दोस्तों जो बोलते हैं इंडिया के अंदर चमत्कारी दुनिया, ठीक है, एक मिरेकल से भरा हुआ वर्ल्ड। तो यह जो तकनीक है, ये जो चमत्कारिक चीज़ होने जा रही है, या आप बोल सकते हैं यह तकनीकी चमत्कार दुनिया भर के व्यक्ति व्यक्तियों को भाग लेने, यानी कि ये जो technology का जो एक इन्वेंशन दोस्तों Dr.nicolos और चेंगडाई फैन ने किया है यहाँ पर, तो ये और लोगों को पार्टिसिपेट करने के लिए और साथ ही साथ उनका कंट्रीब्यूशन देने के लिए, उनको रिवॉर्ड पे रिवॉर्ड गेन करने के लिए यहाँ पर जो है दोस्तों प्रेरित करता है, इंस्पायर करता है। यानी कि लोग जब हम यहाँ पर दोस्तों जब आ रहे हैं उसके अंदर एक ऐसा सिस्टम Dr.nicolos और चेंगडाई फैन ने यहाँ पर मिलकर के बनाया है कि जिसके अंदर हम जैसे लोग जब पार्टिसिपेट करते हैं या अपना कंट्रीब्यूशन जो दे रहे हैं, तो उसमें जो पुरस्कार के तौर पर जो चीज़ें हमको मिल रही है वो है दोस्तों हमारा पाई कॉइन। वो इनके कहने का मतलब है कि पुरस्कृत करने के लिए प्रेरित कर सकता है। और यहाँ पर वो जो पार्टिसिपेशन जो कि हम यहाँ पर कर रहे हैं, तो हमा, हम, हमारा जो पार्टिसिपेशन है वो उन लोगों को प्रेरित कर रहा है कि वो जो है आ, हमें वो उस चीज़ के लिए रिवॉर्ड दे। तो यहाँ पर जब हमें रिवॉर्ड वाली चीज़ यहाँ पर मिलेगी या हमें ये लगेगा कि भाई अगर हम इसके अंदर पार्टिसिपेट करते हैं तो हमें रिवॉर्ड के तौर पर पाई कॉइन मिल रहा है, अगर हम इस प्रोजेक्ट के अंदर जुड़ते हैं तो हमें रिवॉर्ड के तौर पर वो पाई कॉइन मिल रहा है, जिसको हम यूटिलाइज़ करेंगे, जिसको जिसके अंदर भाग लेकर के हम जो है कहीं ना कहीं वो बेनिफिट जो है दोस्तों उठाएंगे और एक बड़ा रोल जो है अपनी ज़िंदगी के अंदर दोस्तों यहाँ पर प्ले करेंगे। तो जो इनके कहने का अर्थ है दोस्तों वो यही है। इसके बाद यहाँ पर जैसे कि बोला गया है, जिस तरह से इंटरनेट ने दुनिया को सूचना के आदान प्रदान के माध्यम से अधिक कनेक्ट करने में सक्षम बनाया है, यानी कि जैसे कि दोस्तों यहाँ पर एक जो इंटरनेट आप लोग देख रहे हो, जिस आज की टाइम की बात करें तो उसने दुनिया को, पूरे वर्ल्ड को आ, न्यूज़, नॉलेज, एजुकेशन प्रोवाइड करने के लिए या लेने के लिए, ठीक है, यानी फॉर एग्जांपल कुछ लोग प्रोवाइड भी करते हैं, जैसे फॉर एग्जांपल मैं आपको पाई के लिए एजुकेट कर रहा हूँ तो मैं यहाँ पर प्रदान कर रहा हूँ, आदान प्रदान कर रहा हूँ, और इसी तरीके से लोग भी यहाँ पर नॉलेज जो है लेते भी हैं और देते भी हैं। तो इंटरनेट ने जो है ये एक माध्यम बनाया है, एक माध्यम दिया है लोगों को कि ज़्यादा से ज़्यादा लोग जो है वो यहाँ पर सूचना का आदान प्रदान कर सके और एक दूसरे को कनेक्ट करने के लिए यहाँ पर सक्षम हो पाए। तो वो यहाँ पर इन्होंने बोला है कि जिस तरह से इंटरनेट ने दुनिया को सूचना के आदान प्रदान के माध्यम से अधिक कनेक्ट करने में सक्षम बनाया है, यानी कुछ उस चीज़ को पॉसिबल किया है और यहाँ पर वो चीज़ जो है वो आ, सही तरीके से वर्क भी कर रही है। तो वैसे ही ब्लॉकचेन और क्रिप्टो करेंसी मूल्य वैसे ही, यानी कि उसी तरीके से जो ब्लॉकचेन है और जो क्रिप्टो करेंसी की वैल्यू है एक्सचेंजों के साथ घनिष्ठ, यानी जो हम एक्सचेंजेस यूज़ करते हैं, binance हो गया, वजीरेक्स हो गया, ह्योबी हो गया, ठीक है, एल बैंक हो गया, latoken हो गया, आपने सुना ही है उन सभी का नाम। तो उसी तरीके से ब्लॉकचेन और क्रिप्टो करेंसी का जो की जो वैल्यू है दोस्तों, वो एक्सचेंजों की वजह से घनिष्ठ और अधिक लगातार सहयोग को सक्षम करते हैं और साथ ही साथ यानी कि कंटिन्यूसली बेसिस पर यहाँ पर जो है जो हमें उनसे कॉपरेट मिलता है कि भाई हम वहाँ पर जो है ट्रांजैक्शन कर सकते हैं, खरीद सकते हैं क्रिप्टो करेंसी को, तो वो उसको और ज़्यादा सक्षम बनाता है, यानी कि उसको और ज़्यादा सक्षम बोले तो एक तरीके से भरपूर बनाता है और यानी कि वो उस चीज़ के लिए कैपेबल है। यानी ये ब्लॉकचेन और क्रिप्टो करेंसी जो है दोस्तों यहाँ पर मूल्यों को एक्सचेंज के साथ में, यानी कि उनकी जो वैल्यू है एक्सचेंजों के साथ मिलकर के उसको और ज़्यादा ब्रॉड, घनिष्ठ और साथ ही साथ यहाँ पर कंटिन्यूसली हेल्प और कंटिन्यूसली कोऑपरेशन के साथ में यहाँ पर जो है उस चीज़ को और ज़्यादा जो है कैपेबल बनाता है। ब्लॉकचेन और क्रिप्टो करेंसी की वजह से सिर्फ आज के जो ये एक्सचेंजेस हैं वो मजबूत हैं दोस्तों। यहाँ पर अगर क्रिप्टो करेंसी या ब्लॉकचेन सिस्टम ना हो तो ये वजीरेक्स और ह्योबी जैसे या binance जैसे प्लेटफॉर्म एग्जिस्ट ही नहीं करते। तो इस वजह से दोस्तों यहाँ पर इस बात को यहाँ पर इन्होंने मेंशन किया गया है, ठीक है। इसके बाद यहाँ पर Dr.nicolos की तरफ से बोला गया है, तो इसके बारे में भी दोस्तों अगर हम पढ़ सकते हैं, वैसे भले ही 20 मिनट की वीडियो तो हम लोग यहाँ पर एडजस्ट कर सकते हैं।
तो यहाँ पर दोस्तों अभी जो है डॉक्टर चेंगडाई फेन ने अपना बताया कि किस तरीके से वो ब्लॉकचेन या क्रिप्टो करेंसी के अंदर आई, लेकिन अब यहाँ पर दूसरे पार्ट में यहाँ पर जो है इन्होंने Dr.nicolos ने बताया है। तो चलिए उन्होंने क्या बोला है आइए पढ़ते हैं। सो मैं जीवन भर में प्रौद्योगिकीवादी रहा हूँ और एक युवा स्नातक के रूप में मैं प्रयोगशाला में खरोंच से एक उपन्यास कंप्यूटर मदरबोर्ड बनाया और बनाया। तो कहने का मतलब ये है दोस्तों कि मैं जी, आ, जो है आ, अपनी पूरी लाइफ में ही एक प्रौद्योगिकी विद रहा हूँ और एक युवा स्नातक के रूप में, यानी एक यूथ ग्रेजुएट यूथ यंगस्टर के फॉर्म में यहाँ पर इन्होंने बोला है, ठीक है, जो कि एक युवा स्नातक के रूप में मैंने प्रयोगशाला में, यानी कि जो अपनी रिसर्च लैब होती है, मैंने वहाँ पर जो स्क्रैप बोलते हैं तो उसी को यहाँ पर बताया कि खरोच यानी कि स्क्रैप, जैसे कि आप सभी लोगों को मालूम होगा कि जो बेकार पार्ट्स हो जाते हैं हमारे कंप्यूटर वगैरह के हार्डवेयर्स वगैरह जो होते हैं, तो उनमें से उन्होंने कंप्यूटर मदरबोर्ड बनाया। और उसके बाद यहाँ लिखते हैं कि मुझे हमेशा से वितरित प्रणालियों में दिलचस्पी रही है और मैं पहले bitcoin एक्सचेंजों में से एक में एक उपयोग करता था, यानी कि इनका जो इंटरेस्ट रहा है और जो दिलचस्पी इनकी रही है वो वितरित प्रणालियों में रही है। और पहले से ही यहाँ पर जो bitcoin एक्सचेंजों में इन इन्होंने एक तरीके से यूज़र्स के तौर पर जो है उसको यूज़ किया है। तो मेरे प्रारंभ प्रारंभिक पीएचडी काम, यानी कि जब इन्होंने यहाँ पर शुरुआत करी पीएचडी की, तो और जो वर्क था, मैंने ब्लॉकचेन और इथेरियम के अस्तित्व में आने से पहले, यानी ब्लॉकचेन और इथेरियम के एग्जिस्टेंस से पहले, उसके आने से पहले यहाँ पर गलती सहिष्णु वितरित सिस्टम पर स्मार्ट अनुबंध लिखने के लिए एक ढांचा बनाया। यानी कि जो गलतियाँ थी उस ब्लॉकचेन या इथेरियम जैसे प्रोजेक्ट के अंदर या क्रिप्टो करेंसी के अंदर, वहाँ पर उन्होंने उसको समझा और एक वितरित सिस्टम पर स्मार्ट अनुबंध लिखने के लिए एक ढांचा बनाया। यानी कि एक जो है एक प्रॉपर सिस्टम के ऊपर एक स्मार्ट ब्लॉकचेन कैसे रन करती है या स्मार्ट अनुबंध, ठीक है, तो एक पैराग्राफ उसके ऊपर टोटल उन्होंने जो एक थ्योरी आप बोल सकते हो वो उन्होंने बनाई और लिखने के लिए उस पर एक सिस्टम, यानी कि उस पर फिर एक उन्होंने जो एक सिस्टम भी बनाया और इसे मेरी एमएस थीसिस के रूप में प्रकाशित किया। और यहाँ पर इन्होंने इस चीज़ को, यानी जो एक पूरी ओवरऑल स्टडी करके और उसके अंदर पूरा, यानी कि मैं यहाँ पर जो समझ पा रहा हूँ, कहने का मतलब दोस्तों ये है कि इन्होंने ब्लॉकचेन और जो उसके अंदर ये जो इथेरियम था उस उसके अंदर जो कमियाँ थी, उसके अंदर जो गलती थी, ठीक है, उन सभी को पढ़ करके, उन सभी के ऊपर रिसर्च करके इन्होंने एक एक ओवरऑल एक बढ़िया सी थ्योरी बनाई और जिसमें उन्होंने एक सिस्टम वाइज प्रॉपर सिस्टम बनाते हुए जो है यहाँ पर इन्होंने एमएस थीसिस के रूप में उसको प्रकाशित किया। यानी कि उसको जो उसके ऊपर पूरी एक जो है इन्होंने या तो बुक बनाई होगी या जैसे भी उन्होंने कुछ उसके बारे में थ्योरी वगैरह लिखी होगी। तो एम एस थीसिस के अकॉर्डिंग जो है यहाँ पर उन्होंने एम एस थीसिस के रूप में इन्होंने यहाँ पर उसको जो है फिर इन्होंने प्रकाशित किया, यानी कि लॉन्च किया। जिस तरीके से हम बुक बुक पब्लिश करते हैं कुछ इसी तरीके से। इसके बाद यहाँ पर लिखा गया है कि मेरी पीएचडी स्टैनफोर्ड यूनिवर्सिटी में थीसिस क्राउड सोर्सिंग और सोशल कंप्यूटर सोशल कंप्यूटर पर केंद्रित थी। यानी कि जो इनकी यूनिवर्सिटी में जो थीसिस थी, इन्होंने यहाँ पर जो स्टडी करी, तो यहाँ पर मेरी पीएचडी स्टैनफोर्ड यूनिवर्सिटी में थीसिस क्राउड सोर्सिंग क्राउड सोर्सिंग और सोशल कंप्यूटर पर केंद्रित थी। और जो सोसाइटी कंप्यूटिंग होती है उसके ऊपर जो है इनका एक सेंटर था या फिर उसके ऊपर जो है पूरा इनका फोकस था, तो वो उस चीज़ के ऊपर एक पॉइंटेड थी, ठीक है, उस चीज़ के ऊपर वो सारी टिकी थी। तो एक बाद में मैं बोलूँ तो मैं बाद में स्टैनफोर्ड कंप्यूटर साइंस, उन्होंने फिर इसके बाद यहाँ पर स्टैनफोर्ड कंप्यूटर साइंस डिपार्टमेंट में, यानी कि जो स्टैनफोर्ड यूनिवर्सिटी है वहाँ पर जो कंप्यूटर साइंस डिपार्टमेंट होता था उसमें पोस्ट डॉक्टरल स्कॉलर बन गया। यहाँ पर जो है ये पोस्ट डॉक्टर स्कॉलर बन गए, जहाँ मैंने स्टैनफोर्ड के कंप्यूटर साइंस डिपार्टमेंट में, जहाँ इन्होंने वहीं पर उसी यूनिवर्सिटी के अंदर कंप्यूटर साइंस डिपार्टमेंट में C S three five nine B blockchain class पर, तो ये कोई कैटेगरी होगी दोस्तों, इसका मुझे आइडिया नहीं है, C S three five nine B blockchain class पर, ठीक है, विकेंद्रीकृत एप्लीकेशन पेश किया। यानी कि इन्होंने दोस्तों ब्लॉकचेन जो अभी हम देख रहे हैं ना कि जिस एप्लीकेशन के अंदर mining कर रहे हैं, तो उसके ऊपर दोस्तों इन्होंने जो है एप्लीकेशन के ऊपर जो है इन्होंने कुछ ना कुछ अपना जो इन्होंने एक इन्वेंशन करी है, ठीक है, तो उसके ऊपर इन्होंने कुछ ना कुछ क्लासेस वगैरह ली होंगी अपने स्टूडेंट्स के साथ में। तो वही चीज़ इन्होंने बताने की कोशिश करी है कि मैंने जो है कंप्यूटर साइंस डिपार्टमेंट के अंदर C S three five nine B blockchain class पर, यानी ब्लॉकचेन की जो क्लासेस होती थी, जैसे हमारे यहाँ पर दोस्तों जैसे फॉर एग्जांपल होम फूड की क्लासेस होती हैं या होम साइंस की क्लासेस होती हैं या फिर अपनी जो हिस्ट्री की क्लासेस होती हैं, अलग-अलग सब्जेक्ट्स के ऊपर क्लास होती है स्टूडेंट्स के इंटरेस्ट के हिसाब से जो जो स्टडी करना चाहता है उसके ऊपर। तो इसी तरीके से जो ये स्टैनफोर्ड यूनिवर्सिटी है वहाँ पर जो ब्लॉकचेन की क्लासेस होती हैं वहाँ पर इन्होंने विकेंद्रीकृत एप्लीकेशन पेश किया और उसको पढ़ाया। यानी कि वो जो है इन्होंने जो एक इन्वेंशन किया और जो भी इनका इनका आइडिया था, जो भी इनकी प्लानिंग थी, उसको इन्होंने वहाँ पर लोगों के सामने, अपनी स्टूडेंट्स के सामने रखा और फिर उसको, उसके ऊपर इन्होंने पढ़ाया भी दोस्तों। फिर इसके बाद यहाँ पर लिखा गया है कि यहीं पर मुझे पहली बार, और यहीं पर जो है मुझे पहली बार ब्लॉकचेन की तकनीकी प्रगति को, यानी ब्लॉकचेन की जो टेक्निकल प्रोग्रेस है को साधारण लोगों के हाथ में, जो एक सिंपल यूज़र्स हैं, सिंपल जो लोग हैं दोस्तों, यानी कि जो इसके स्टूडेंट्स। अब स्टूडेंट अपने तौर पर अगर देखा जाए दोस्तों, मैं अपनी यहाँ पर अपनी भाषा जो है यूज़ करना चाहूँगा, तो स्टूडेंट जो होते हैं दोस्तों अपनी एक उस स्टेज पर होते हैं कि हम उनको एक सिंपल यूज़र ही बोल सकते हैं, क्योंकि वो किसी भी तरीके से वहाँ पर आ, कोई इतना बड़ा रोल जो है इकोनॉमी के अंदर प्ले नहीं कर रहे होते हैं कि वहाँ पर किसी तरीके का कोई कि वो कोई आ, जो है वहाँ पर कमाई कर रहे हों या किसी तरीके के ऐसे किसी प्रोजेक्ट के अंदर शामिल हों कि जो कि उनको कहीं ना कहीं कमाने का सोर्स प्रदान कर सके या वो किसी को अपनी सर्विसेज वगैरह ऐसा कुछ एक प्रोफेशनल वाइज कहीं दे सकें, ठीक है। तो सिंपल यूज़र के तौर पर यहाँ पर जो Dr.nicolos हैं ब्लॉकचेन के बारे में जब अपना भी आइडिया लोगों को बता रहे थे और साथ ही साथ अपने जो स्टूडेंट्स हैं तो उनको जब वो पढ़ा रहे तो वहीं पर उनको एक मौका मिल गया कि उन्हीं साधारण लोगों को हाथ में लाने में कठिनाई का सामना करना पड़ा। यानी कि जब मौका तो मिला लेकिन उन्हीं साधारण लोगों को यहाँ पर जो इन्होंने इम्प्लीमेंट किया तो उनको कहीं ना कहीं मुश्किलें हुई। यानी कि फॉर एग्जांपल फॉर एग्जांपल मैं आपको उदाहरण के तौर पर बताता हूँ दोस्तों, जैसे मेरा कोई इन्वेंशन है, मेरी कोई खोज है और मैं शुरुआत में उस चीज़ के ऊपर कॉन्फिडेंट नहीं हूँ, तो ऐसे में अगर मैं उस प्लान को लेकर के जाता हूँ दो चार लोगों के पास में, तो ये कोई ज़रूरी नहीं है कि उसमें से सारे मेरे प्रोजेक्ट को समझ पाए या पॉजिटिव वे में उस चीज़ को लेकर के और फिर जो है उसके ऊपर वर्क कर पाए या बोले कि हाँ आपने बहुत अच्छा किया या बहुत अच्छी सोच है और आपके आप बढ़िए, ऐसा कोई ज़रूरी नहीं है। पर ये हमारे लिए ज़रूरी हो जाता है कि वहाँ पर जो चार पाँच लोग हैं, अगर हमें वहाँ से वो चीज़ नहीं मिलती है जिसकी हम खोज में है और जो हमारा आइडिया उस पर कहीं ना कहीं थोड़ा सा कॉन्फिडेंस है लेकिन वो मुझे रिजल्ट नहीं मिल पा रहा है, तो मैं क्या करूँगा कि मैं वहाँ से वो ग्रुप चेंज करूँगा। तो इस तरीके से यहाँ पर शायद इसी सोच के साथ में उन्होंने उन स्टूडेंट के साथ में अपनी जो पढ़ाई जो उन्होंने पढ़ाया या जो अपना आइडिया था वो शेयर किया, उसके बाद में उसमें उन्हें कठिनाई हुई, तो फिर उन्होंने और जो स्टूडेंट्स होंगे उनके साथ में भी डिस्कस किया होगा। यानी फॉर एग्जाम्पल कोई ऐसा तो नहीं है कि पूरे दिन सिर्फ एक ही क्लास में बैठ के पढ़ा रहे होंगे। एक क्लास में अगर सौ स्टूडेंट हैं, पचास स्टूडेंट हैं, उसमें से दस लोग एग्री करते हैं, दस लोग पॉजिटिव रिजल्ट देते हैं, फिर उसके बाद सेकंड क्लास होती है, थर्ड क्लास होती है, ठीक है। पूरे दिन भर में अगर मान लीजिए चार से पाँच क्लास होती हैं तो अलग अलग बैचेस से मुझे कुछ कुछ स्टूडेंट्स होते हैं जो मेरे फेवर में आते हैं और फिर उन्हीं से मेरे पास में एक ऐसी कम्युनिटी बन जाती है कि जिनको लेकर के मैं सोचता हूँ कि हाँ इसके ऊपर मुझे जो है अब पूरे वर्ल्ड को वर्ल्ड को सिस्टम वाइज करना है और ये चीज़ जो है मुझे फैलानी है। तो ये सोच थी दोस्तों, यहाँ पर ऐसी सोच रही होगी उनकी। और इसके बाद में यहाँ पर जैसा कि इन्होंने कहा कि आ, पहली बार ब्लॉकचेन प्रगति को साधारण लोगों के हाथों में लाने में कठिनाई का सामना करना पड़ा। मेरा मानना है कि आज तकनीक लोगों को पहले से कहीं अधिक सशक्त बना सकती है। यानी कि वो लोग जो Dr.nicolos हैं उनका यही मानना है कि जो technology है वो लोगों को और ज़्यादा जो है मजबूत और ज़्यादा कैपेबल यहाँ पर बना सकती है।
अगर technology का सही तरीके से इस्तेमाल किया जाए तो। तो मेरा भी दोस्तों मानना है, और आप और हम जो कि पायनियर्स हैं दोस्तों, पॉजिटिव पायनियर्स हैं, ट्रू पायनियर्स हैं, ऑनेस्ट पायनियर्स हैं, हंड्रेड परसेंट आप भी लोग यही मानते होंगे कि technology ज़रूरत है आज की, और अपने आप को हमने अगर technology के साथ में इन्वॉल्व नहीं किया, अपने आप को उसके हिसाब से नहीं सुधारा या उसके बारे में खुद को एजुकेट नहीं किया, तो ये हमारे लिए और हमारी जनरेशन के लिए कहीं ना कहीं जो है एक माइनस पॉइंट होगा और हमारे लिए वो अच्छा नहीं है, क्योंकि आने वाले समय में और भी ज़्यादा technology डेवलप होगी, जिसका जीता जाता अगर दोस्तों मैं आपको अगर उदाहरण दूँ तो आप सभी लोग देख पा रहे होंगे कि जो आयरन मैन हम लोग जो है सिर्फ हॉलीवुड मूवीज़ तक देखा है, आज वो इतना डेवलप रियलिटी में हो चुका है कि आप एक सूट पहन करके आयरन मैन की तरह कुछ दूरी तक आप फ्लाई कर सकते हो। ठीक है, गाड़ियां ऐसी आ चुकी हैं कि वो पानी में भी चल सकती हैं और उसके बाद वो हवा के अंदर भी फ्लाई हो सकती हैं, लेकिन वो अभी रेयर है। लेकिन आने वाले समय में वो बिल्कुल ऐसे ही होंगी दोस्तों जैसे आज हम अपने रोड पर गाड़ियां चलाते हैं। ठीक है, इसी तरीके से आने वाले समय में वो उड़ती हुई गाड़ियां भी पॉसिबल होंगी। अगर मेरे ख्याल से बहुत सारे लोगों ने वो वीडियोस देखी होंगी, देखी भी होंगी, और आप गूगल पर सर्च करेंगे तो आपको वो सारे प्रोजेक्ट्स मिल भी जाएंगे। तो इसमें अगर कोई अनअवेयर है तो आप लोग एक बार गूगल पर सर्च करिएगा, आपको दिख जाएगा। तो यहाँ पर technology की जो बात कही है Dr.nicolos ने दोस्तों, वो हंड्रेड परसेंट यहाँ पर सही कही है कि technology एक ऐसी चीज़ है दोस्तों यहाँ पर जो ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को सशक्त बना सकती है और ज़्यादा कैपेबल बना सकती है। सो एक समान विषय का अध्ययन करके हम जानते हैं तो एक नॉर्मल सब्जेक्ट का जो है स्टडी करके या रिसर्च करके हम ये लोग समझ सकते हैं कि हम एक ऐसा ब्लॉकचेन चाहते हैं, यानी हम एक ऐसा ब्लॉकचेन चाहते हैं, यानी कि दोस्तों मैं भी इसमें एग्री करूंगा और आप में से बहुत सारे और लोग भी एग्री करेंगे अगर इस चीज़ को समझ पा रहे हैं। तो मैं एक रिसर्च के अनुसार, एक सब्जेक्ट पर रिसर्च करने के अनुसार दोस्तों मैं यहाँ पर हम ये समझ सकते हैं या ये जानते हैं कि ब्लॉक हमें एक ऐसा ब्लॉकचेन चाहते हैं जो उन सभी समस्याओं को हल सके जो प्रारंभिक ब्लॉकचेन नहीं कर सकता। यानी कि जो bitcoin के अंदर लोगों को प्रॉब्लम फेस हुई तो वो चीज़ें जो bitcoin नहीं कर पाया, वो जो Dr.nicolos की जो खोज है या Dr.nicolos का ये एप्लीकेशन सिस्टम, ये नेटवर्क सिस्टम जो बनाया है, तो वो जो है उसको पॉसिबल कर सके जो bitcoin नहीं कर पाया। तो अब अगर दोस्तों यहाँ पर तो इतना इन्होंने लिखा है, लेकिन मैं अपनी भाषा में अगर आप लोगों को समझाऊं जो मैं समझ पा रहा हूँ, ठीक है, तो जो bitcoin की अगर हम पॉसिबिलिटी देखें तो दोस्तों फ्रेंड्स आप सभी लोगों को मालूम है कि बहुत से ऐसे भी यूज़र्स होंगे जिनको ब्लॉकचेन सॉरी bitcoin की पॉसिबिलिटी मिली होंगी, यानी कि उसको जो उनके पास में आया होगा, लेकिन मैंने अलग-अलग स्टोरी सुनी भी है, तो या तो लोग जो है उसको ख़रीद नहीं पाए थे, या फिर उनको कहीं ना कहीं विश्वास की कमी हो गई, या फिर कहीं ना कहीं डर की कमी हो गई। और डर की कमी नहीं, मतलब डर एक कहीं ना कहीं था कि अगर हम यहाँ पर इन्वेस्टमेंट करेंगे या मैं इस bitcoin को खरीदूंगा तो मेरा पैसा डूब ना जाए। मैं भी उन लोगों में से हूँ दोस्तों कि मैंने उस टाइम पर bitcoin की अगर मैं बात करूँ तो bitcoin जब आया था तो उस समय पर मैं उस टाइम पर कॉलेज में था और मेरे को, मैं क्योंकि मैं technology शुरू से ही दोस्तों सपोर्ट करता हूँ। मैं आपको एक अपनी रियल फैक्ट बताता हूँ कि बचपन में यानी कि टेंथ या twelfth pass sorry tenth pass out करने के पास में, बाद में जब मेरे पास में बाइक और कंप्यूटर का ऑफर मिला था तो मैंने कंप्यूटर को वहाँ पर जो है प्रायोरिटी दी थी, मैंने बाइक नहीं ली थी और मुझे अभी भी बाइक चलानी नहीं आती है दोस्तों। तो सिंपल सी बात यह है कि मुझे technology में शुरू से इंटरेस्ट रहा था, जिस वजह से ये ब्लॉकचेन की मैं उस टाइम पर स्टडी कर रहा था और ब्लॉकचेन और ये bitcoin से जो है मुझे नहीं कुछ पता था, लेकिन bitcoin का नाम मैंने सुना था और मेरे दिमाग में ये आया था कि मैं bitcoin खरीदूँ, लेकिन मुझे ये नहीं पता था कि कैसे मुझे bitcoin मिलेगा। और कहीं ना कहीं वो दूसरी जगह पर एक ये डर था कि अगर मैं दस हज़ार रुपये लेकर के, और उस टाइम पर मैं ये था, मतलब मैं दस हज़ार रुपये के bitcoin खरीदना चाहता था, शायद उस टाइम पर जो bitcoin की वैल्यू होगी, ये 2011 या 2012 के आसपास की बात है, तो उस टाइम पर शायद bitcoin की जो दोस्तों जो वैल्यू होगी वो लगभग रही होगी कोई आ, दस से पचास डॉलर के आसपास, या आप में से बहुत सारे लोगों को पता हो, मुझे आइडिया नहीं है, 2011 2012 के आसपास, क्या 2011 आप मान लो, 2010 11 मान लो, तो उस टाइम पर कोई पचास डॉलर से नीचे नीचे वैल्यू होगी। तो सोचिए दोस्तों उस टाइम पर दस हज़ार रुपये अगर मैंने ले लिए होते bitcoin तो मेरी क्या पॉसिबिलिटी होती या मेरी क्या सिचुएशन होती। तो ऐसे बहुत सारे लोग हैं। तो ओवरऑल दोस्तों वहाँ अब जो है bitcoin उस लेवल पर आ गया, या वो कमियाँ जो हम, जिस कमी की हम बात कर रहे हैं तो वो ये है कि क्रिप्टो करेंसी या bitcoin जो है Pi network के आने से पहले लोगों की पहुँच से दूर था और आज भी bitcoin लोगों की पहुँच, नॉर्मल लोगों की पहुँच से दूर है। लेकिन एक Pi network एक ऐसी चीज़ है जो कि Dr.nicolos ने उस चीज़ को समझा और उसकी एक पॉसिबिलिटी समझी कि किस तरीके से वो जो है पूरे सिस्टम को चेंज किया जा सकता है, बैंकिंग सिस्टम को चेंज किया जा सकता है और कैसे जो लोग हैं उनको बेनिफिट प्रोवाइड किया जा सकता है, या फिर एक ऐसा सिस्टम जो है दोस्तों दुनिया के अंदर बनाया जा सकता है जिससे कि लोगों का भला किया जा सके या उनके भले की चीज़ की, की जा सके, या जो हम अपनी लाइफ में दोस्तों, यानी कि आप सभी को मालूम है कि लोग ऐसे भी हैं जो आठ आठ हज़ार नौ नौ हज़ार रुपये महीने कमाते हैं, छः छः सात सात हज़ार रुपये महीने कमाते हैं, लेकिन उनकी जो फाइनल कंडीशन है वो उससे ख़राब होती है। और बहुत से ऐसे लोग हैं जो पच्चीस से पचास हज़ार भी कमाते हैं, लेकिन फिर भी उनकी फाइनेंशियल कंडीशन जो है ना वो ख़राब होती है। तो दोस्तों इसमें उनकी गलती नहीं है, ऐसा मैं भी मानता हूँ, शायद Dr.nicolos भी यही मानते होंगे। तो उन इसमें उनकी गलती नहीं, ये सारी गलती ये जो पूरी दुनिया के अंदर अलग-अलग गवर्नमेंट का जो ये बैंकिंग सिस्टम पूरा ये जो आ, पूरे एक ऑर्गेनाइजेशन जो पूरी बनी हुई है, बड़े-बड़े लेवल पर जो बनी हुई है, ठीक है, करप्शन वगैरह, ये सारी चीज़ें दोस्तों हम इसके अंदर इन्वॉल्व करेंगे और ये समझ सकते हैं कि इसी वजह से दोस्तों यहाँ पर जो है आ, जो लोग हैं वो कहीं ना कहीं अपनी लाइफ में स्ट्रगल करते हैं।
और यही चीज बातें समझते हुए Dr.nicolos ने ये बोला है दोस्तों कि यहाँ पर जो ये bitcoin है वो जिस सतोशी नाकामोटो ने भी शायद कुछ ऐसी चीज़ें जो है ये bitcoin जैसी चीज़ जो है वो शायद इसीलिए बनाई होगी, लेकिन वो कहीं ना कहीं फेल हो गई। और इसमें एक बड़ा रोल ये भी है दोस्तों कि bitcoin जब लॉन्च हुआ था उस टाइम पर फ़ोन और इंटरनेट इतना लोगों तक फैला हुआ नहीं था। जैसे कि आप सभी को मालूम है कि अमेरिका और बड़े-बड़े जो डेवलप्ड देश हैं वहाँ पर ये चीज़ नहीं होगी, लेकिन हमारे देश के अंदर आप सभी को मालूम है अगर आप 10 साल पहले चले जाओ, 2010 2009 में चले जाओ, तो चाइनीज़ फ़ोन का यहाँ पर थोड़ा बहुत फैला हुआ था और, अ, फ़ोन लेना ख़रीदना एक क्रेज़ था। 10 से 12 हज़ार रुपये में आपको कुछ नॉर्मल सा ठीक ठाक फ़ोन मिलता था, अ, मल्टीमीडिया फ़ोन, और वही हमारे लिए एक जन्नत का जैसा काम करता था। ठीक है, तो आप सभी लोगों को ये चीज़ एक्सपीरियंस होगी। लेकिन bitcoin उस टाइम पर ये जो इंटरनेट की जो अभी आज जिस हिसाब से पूरी दुनिया के अंदर फैला हुआ है, अलग-अलग देशों में बढ़िया तरीके से फैला हुआ, आप खुद इस चीज़ के उदाहरण हो कि आज गांव-गांव के अंदर लोग जो है इंटरनेट चला रहे हैं, वीडियोस बना रहे हैं, यूट्यूब पर डाल रहे हैं, ठीक है, काम कर रहे हैं, तो आज पॉसिबल हुआ है, लेकिन वो bitcoin के टाइम पे पॉसिबल नहीं था। तो एक ये रोल हो गया वहाँ पर उनकी ज़िंदगी में कि भाई इस वजह से जो है bitcoin जो वो सक्सेसफुल नहीं रह पाया। दूसरा कि इंटरनेट कनेक्टिविटी वो भी नहीं थी, लेकिन आज की डेट में बात करें तो शायद दोस्तों आप सभी को मालूम है कि अगर आपके घर में अगर 5 मेंबर है, 10 मेंबर है, तो 10 में से 7 से 8 मेंबर के पास फ़ोन मिलेगा, और किसी किसी घर में तो 10 मेंबर भी है तो 10 मेंबर के पास में लगभग टोटल उस फैमिली की बात करी जाए तो 12 से 13 फ़ोन भी यहाँ पर मिल जाएंगे। तो ये होती है दोस्तों यहाँ पर इस वजह से शायद बोल सकते हो कि समय समय की बात है कि शायद bitcoin उस टाइम पर लॉन्च हुआ, लेकिन अगर आज शायद bitcoin यहाँ पर इस समय पर लॉन्च होता और तो शायद हो सकता है कि pi network की जगह पर वो bitcoin भी हो सकता था, जो इतना बड़ा नेटवर्क खड़ा कर देता, जो इतना बड़ा यूज़र बेस खड़ा कर देता था। तो ये दोस्तों मैं यहाँ पर समझ पा रहा हूँ और I think कि यहाँ पर शायद आप भी इस चीज़ जो मैंने बातें कही शायद आप लोग इसको समझ पा रहे होंगे। और कहीं ना कहीं Pi network को बनाने के पीछे जो सोच है दोस्तों वो यही है, और Pi network इसीलिए अभी तक की डेट में सक्सेसफुल है और आने वाले 5 से 10 साल के अंदर भी दोस्तों ये 100% सक्सेसफुल रहेगा ही रहेगा, अगर किसी तरीके से यहाँ पर किसी, अ, एक ऐसी चीज़ की कमी नहीं रह जाती जो यहाँ पर जो है इस प्रोजेक्ट को ख़राब कर सके। ठीक है, तो ये इसको ख़राब करना और बेकार करना ये भी दोस्तों आप और हम जैसे लोगों के हाथ में ही है, क्योंकि आप सभी को मालूम है कि Dr.nicolos Pi की वैल्यू को लेकर के इसमें कुछ नहीं कर सकते। हाँ, वो एक सिस्टम वाइज technology जो, जो इन्होंने इम्प्लीमेंट करनी थी वो इन्होंने काफ़ी हद तक की है अच्छे खासे लेवल पर, और अभी भी कंटिन्यूसली जो है इस पर काम कर रहे हैं और आने वाले समय भी शायद वो और बेहतर इसको बनाने की कोशिश करेंगे। लेकिन जो इसकी वैल्यू को लेकर के जो सारी चीज़ें हैं दोस्तों वो आप हम, हम सभी लोगों के ऊपर डिपेंड करती है। तो I think कि दोस्तों यहाँ पर वीडियो जो है 30 मिनट की हो गई, आधे घंटे का लेक्चर हो गया, पर आप एक तरीके से यही समझ लीजिए दोस्त, ये दोस्तों कि यहाँ पर जो जिस तरीके से Dr.nicolos ने शायद अपनी किसी क्लास के अंदर अगर एक से डेढ़ घंटे का लेक्चर दिया हो तो शायद आज Dr.nicolos की जो ये बातें हैं और उन सभी बातों को समझते हुए समझते हुए मैं यहाँ पर जो है आप लोगों के साथ में ये सारी चीज़ें शेयर करी और यही सोच के कि भाई चलो ठीक है, क्योंकि दोस्तों मैं यहाँ पर जो Pi network है या यूट्यूब जो प्लेटफॉर्म है दोस्तों, मैं आपको सीरियसली बता रहा हूँ कि ये एक एजुकेट करने का प्लेटफॉर्म है आप लोगों को, स्पेशली Pi network. Pi network की वजह से मैंने यहाँ पर यूट्यूब जो है स्टार्ट किया था। तो ये एक अच्छा प्लेटफॉर्म है और आप जितना ज़्यादा इसके बारे में खुद को एजुकेट करें, जितना इस चीज़ को समझें, ये आप सभी लोगों के लिए अच्छा ही होगा। और इस ये आप और लोगों को भी इस तरीके से दोस्तों एजुकेट कर सकते हैं, बता सकते हैं। ये बहुत अच्छी बातें हैं, एक फ्यूचरिस्टिक थिंकिंग है, यानी कि भविष्य को लेकर के एक अच्छी सोच है, अच्छी पहल है और आप और हम सभी लोग इसके अंदर एक अपना अपना अच्छा रोल प्ले कर रहे हैं। और ये बोल सकते हैं कि दोस्तों हंड्रेड परसेंट जब ये जिस दिन लॉन्च होगा उस दिन हम सभी लोग गर्व से कह पाएंगे कि हमने एक ऐसे प्रोजेक्ट के अंदर जो है आ, अपना कंट्रीब्यूशन दिया, अपना सहयोग दिया, जहाँ पर भले ही हमारा नाम तो ना लिखा जाए, लेकिन हम जो है प्राउड से कह सकेंगे, गर्व के साथ कह सकेंगे आने वाले समय में कि हाँ भाई हम भी उस इतिहास रचने वाले सिस्टम के अंदर जुड़े हुए थे दोस्तों। तो इन्हीं सब बातों के साथ दोस्तों, बहुत खुशी के साथ, क्योंकि मुझे बहुत आनंद आया, बहुत अच्छा लगा मुझे यहाँ पर ये सब कुछ पढ़ के और समझा करके। आपको भी लगा हो तो प्लीज़ कमेंट सेक्शन में कमेंट करके ज़रूर बताइएगा, जिससे कि मुझे थोड़ा सा मोटिवेशन मिल सके और मुझे लगे कि हाँ भाई आ, मेरी जो बातें हैं या जो मैंने समझाने की यहाँ पर कोशिश करी वो कहीं ना कहीं वर्थी है, वो कहीं ना कहीं जो है आ, आ, उसका कोई फ़र्क लोगों के ऊपर पड़ रहा है। तो आगे भी मैं इसी तरीके से यहाँ पर आप लोगों को इस तरह चीज़ें जो है दोस्तों समझाने की कोशिश करूँगा। तो इतना ही दोस्तों इस वीडियो के अंदर। वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक सब्सक्राइब करना ना भूलें और साथ ही साथ नए हैं इस चैनल पर तो बिल्कुल भी चैनल को लाइक सब्सक्राइब करना ना भूलें। चैनल को लाइक सब्सक्राइब बेल आइकन को ज़रूर प्रेस करें। मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में किसी और नई जानकारी, नई अपडेट, नई अपॉर्चुनिटी के साथ में। तब तक के लिए दोस्तों good bye, take care and जय हिंद, जय पाई।